चेहिन दोस्तों मैं हूँ रामकेश चोधरी स्वागत्य आप सब का हमारे यूटूब चैनल पर आज मैं आप से बात करने वाला हूँ उसका अपना टोपिक रहेगा यहाँ पर अपन आरे सी के एकजाम के पॉइंट ओफ यू से कौन कौन सी टोपिक महत्तोपूर्ण है उसके चेप्टर है प्रिंसिपल ओफ रेफ्रेजरेशन रेफ्रेजरेशन की प्रिंसिपल देखिए किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए उसके नियू जो होती है उसके पर्स चेप्टर से अपनको पता लग जाता है कि इसमें आगे क्या आने वाला है तो यहाँ पर जो है अपना जो फर्स्ट चेप्टर है वो सबसे महतुपूर है यह तो आपको पढ़ना है अगर आप कुछ थियोरी नहीं आती है आपको कुछ भी नहीं आता है तो भी फर्स्ट चेप्टर आपको पढ़ना जरूरी है क्योंकि जो दो दो नमर के परशन बनने वाले वो भी यही heat pump और refrigeration machine इन दोनों पर refrigeration के method जो है इन दोनों पर एक आपको बड़ा प्रश्ण जो 25 नमर काने वाला है वो बन सकता है दूसरे chapter के पर बात करें दूसरे chapter में आपके यहाँ पर 5 topic है, 4 topic है air refrigeration system vapor compression system method of improving COP and vapor absorption system यहाँ पर इन 4 topic में जो सबसे महतुपूर्ण है, जो कि आपको पढ़ना ही पढ़ना है और वहाँ पर exam में आने की द्रश्टी से कि यह तो आए गई से ही, वो है आपका vapor compression system, इसको अगर आप पढ़ लेंगे एक बार, तो इसके chance से हीजए कि आपको वहाँ पर vapor में देखने को मिल जाए, साथ ही साथ इस चेप्टर में से आपको reverse card note cycle cathortical or actual reverse button cycle ये भी आपको एक बार देखके जरूर जाना है और इसमें जैसे एक प्रशन देदेगा हो 25 नमर का, उसमें छोटे छोटे 4-5 question डाल देगा, उनमें इनको पूछ सकता है, वो साथ ही में ये vapor absorption system है ये जो last का topic है 2.4, refrigeration system वाले चेप्टर का ये भी वहाँ पर पूछ सकता है Electrolux refrigeration की बारे में आप से वहाँ पर पूछा जा सकता है तो इसको महतुपून जो topic है अपना हो हो जाएगा vapor compression system और vapor absorption system ये तो आपको देखके जाना है तीसरा चेप्टर है रेफ्रिजेंट, रेफ्रिजेंट में से छोटे छोटे प्रस्ण आपके वहाँ पर पूछे जाएगे 4-4 नमर के या 3-3 नमर के या दो-दो नमर में जो आपका first question है जिसमें आपको सभी प्रस्ण रटेंब करने है उसमें से इस चेप्टर से पूछे जाएगे classification आपको आना चाहिए refrigeration कितने ट्वाइब का होता है primary और secondary और उसकी properties क्या होती है refrigeration की properties और दस property होती है ये आपको याद होनी चाहिए मैं यहाँ पर topics के बारे में discuss नहीं कर रहा हूँ सिर्फ इतना सा discuss कर रहा हूँ कि आपको क्या compulsory है जो पढ़के ही जाना है आपको pass होने के लिए इसको तो पढ़ना ही पढ़ेगा ये तो जरूर ही है वरना आप वहाँ पर जाकर कुछ भी नहीं लिख पाऊ हुए तो आपको रेफ्रेजरेंट के बारे में जानना तो पढ़ेगा कि रेफ्रेजरेंट क्या है अब यहाँ पर आपन चोथे चेप्टर में देख लेते हैं कि आपको जो पढ़के जाना है ना बस वो इसके अलाब आप नहीं पढ़ेंगे तब भी आपका कम चल जाएगा भी आपको चोथे चेप्टर में कमप्रेशर के बारे में नोलेज ओन चीर रेस्ट परगेटिंग कमप्रेशर और सेंट्रिफिवल कमप्रेशर बागी सारा आप छोड़की भी जा सकते हो अगर चाहो तो वरना जिसको ज़्यादा नमबर लाने है उसको तो पूरा पढ़ना है यह उनके लिए है जो बच्चे कम टाइम में अपना पास ओने का जोगार ढूनते हैं इधर उधर उनके लिए है वीडियो रिफॉजिशन एपलिकेशन तो आपको बता है कि अपने AC किस काम में आती घरों में लगाते है पना वाटर कुलर हो गया है यह सब इसके अपलिकेशनों स है यह तो आपको अगर नहीं याद है तब यह आप लित दोगे एसी अपन घर में लगाते हैं गाड़ियों में चलती है अपने वाटर कुलर हो गया फिरीज हो गया यह सब इसके एप्लिकेशन्स में आ जाएगा और लास्ट के जो यह दोनों चेप्टर है साथवा और आठवा साइकोमेटरी और एर कंडिशनिंग इन दोनों को BTR ने बोलाएगी इन दोनों से आपसे कोई भी प्रशन नहीं पूछा जाएगा तो यह दोनों आपको पूरे पूरे छोड़ देने हैं और छटवा चेप्टर चोधे में आप नॉलेज्ट लेंगे कि रेशएप्र रोकेटिंग कंपरिसर क्या होता है और सेंट्र्ल कंपरिसर क्या होता है जिससे आपका काम सफिशेंट हो जाएगा 어उन